नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है आज हम एक ऐसी फ़सल के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसकी केटिशे किसान भाई बहुती कम लागत में अधिक से अधिक लाब अरजित कर सकते हैं जिहां दोस्तों सही सुना अधिक से अधिक ला तेल वाली तुलसी के नमसे भी जाना जाता है। यह तुलसी मात्र चार महा की होती हैं इसके उत्पादन के लिए अधिक खर्च भी नहीं करना पड़ता है क्योंकि यह वर्सा रितु के फ़सल होती है अता इसमें सिचाय किया हो सकता नहा के बराबर होती हैं इनके पत्यों से सुगंद आती है इसलिए इसमें कीट और रोग भी नहीं लगते हैं। इनके पत्यां एवं साखाएं इतनी घनी होती हैं कि इनके नीचे खरपतवार भी नहीं उखते हैं। इसके वेप्रीत अन्य वर्शारितू की फसलों में बहुत ही अधिक खरपतवार उ Danis however, और एसी मर्दा की व्षरपता होती है जिसमें समोचित जल निकास की व्यावस्ता हो मर्दा भूरबुरी एवं दो मठ होनी चाहिए। इसके उस्तवाधन के लिए जून महा में इसकी नर्सरी डाली जाती है नर्सरी के लिए मात्र 300 ग्राम बीच की यवसकता होती है जुलाई माहा में नर्शरी में उगे पोधों को रोपन क्या जाता है रोपन करते समय जो पोधों की दूरी होती है वो 35 से पंक्ती 45 और पोध से पोध 40 रखनी चाहिए खनीज अगर देने हो तो इसके लिए 40 किलोग्राम नाइट्रोजन 60 किलोग्राम फोसफोरस, 40 किलोग्राम पोटैस के साथ 20 किलोग्राम सलफर डानना चाहिए नाइट्रोजन को 3 हिसों में बाटना चाहिए 50 किलोग्राम नाइट्रोजन बुवाई के साथ 25 किलोग्राम नाइट्रोजन बुवाई के 15 दिन बाद और 25 kg nitrogen 15 दिन बाल दानना चाहिए Central Institute of Medicinal and Aromatic Plant द्वारा इसकी कुछ परजातियां भी विक्षित की गई हैं जैसे सिम सॉम्या, सिम जोती, सिम सारदा, सिम सुर्भी इसकी उन्नत परजातियां है परति हैक्टियर छित पर से लगबग 200 कुंटल उपच पराप्त होती है जिससे 100 kg तेल पराप्त किया जा सकता है इससे लगबग 1 लाग तक का मुनाफ़ा पराप्त किया जा सकता है जबकि इसको उत्पादन के लिए लगबग 20,000 रुपए का व्याय करना होता है तुलसी की फसल से बहुती कम समय में अधिक लाब अरजित किया जा सकता है दोस्तों हमारा चैनल सबस्क्राइब करना ना भूले और कैसा लगा हमें कमेट में जरूर बताएं